हेलो फ्रेंड्स मैं स्टड़ी नाइंटीवन चैनल से नितिन गुपता आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों कल वाली सीरीज आज फिर से मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ जैसा कि आप लोगों ने कल डिमांड किया कि सर प्लीज आज जो है साइंस को भी अब अपने सीरीज में सामील कर ली जगा तो भाई मैंने कर लिया साइंस को भी सामील हो फटा-फट देखते हैं क्योंकि अब हो सकता यह सीरीज और भी बेहतर हो जाएगी पहले से क्योंकि अब हम लोग हिस्ट्री जोग्राफी पॉलिटी एग्रिकल्चर एकोनॉमिक साइ सब्सकत कर देखते हैं गर्राफी मदाषत मlaf tu तो देखने को सामने आया है इक अस्थाई बंदवस्ती नर्वारी है यह किस ने चालू किया था टामस मुन्रो ने चालू किया था और सबसे भेमस रही थी अस्थाई बंदोबस्ती उसको लाड काने वाल इसने चालू किया था ठीक है यह सारा पॉइंट आप याद रखना आगे है अस्थाई बंदोबस्ती के तहत जमिदार को पूरे राजसु क कितना प्रतिसत राज को जेना देना थैहुआ तो 189 प्रतिसत दोस्तों राज को देना थैहुआ और 11 प्रतिसत ये स्वयम के पास रखता था अपने पास रखता था था ठीक है यह भी मैं आपको पढ़ा चुका हूं तो यह भी आप याद रहो यानि फिर faith प्रबंद में चलने वाला सिमित देवता वाला प्रमक प्रथम बैंक कौन था तो उस बैंक का नाम था अवद कामर्सियल बैंक दोस्तों याद रखना है कब इस्टार्ट हुआ था 1881 में बना था कांग्रेस उसके चार साल पहले इस्टार्ट हुआ था बैंक अवद कामर्सियल बैंक जो की सिमित देवता का प्रथम बैंक माना जाता है अगला है अंग्रेजो द्वारा पहली बार अस्थाई बंदोबस्ती कहां लागू किया गया तो यह मद्रास प्रेफिद बादन 1913 से आगे है रेल विभाग के लिए पृतक रूप से रेल बजट कभ आना सुरू ह trans week mucha सो विपचेश पचीश के जो रेल बजट ता उसमें प्रिथक रूप से रेल बजट आना इस्टार्ट हुगा, बट अभी मोधी सरकार में फिर इस रेल बजट को उठाके नार्मल बजट में सामिल कर लिया गया है, फिर यह यह खो गया, आगे भारत में विकेंद्री करल का सुभारम, किसके समयम हुआ, तो विकेंद्री करल का लाड मेयो के समय में और इनी के समय में पहली बार जन्रणना भी कराई गई थी ठीक है इसको भी याद रखिए आगे भारत और इंगलेंड के आर्थिक हित प्रतिक छेतर में टकराते हैं यह कथन किसका था तो यह कथन था जवाहर लाल नहरूजी का क्या कतन था कि भारत और आर्थिक हित का करते हैं आपस में टकराते हैं मतलब दोनों की जो विचार धाराएं हो वो समान नहीं है आगे है पावर्टी एन अन बिटी स्रूल इन इंडिया के लेखा कौन है तो यह किताब लिखा था दादा भाई नरोजी ने और इसी किताब में सबसे पहले दादा भ चास से आगे है भारत में रेल्वे के अस्थापना को आधुनिक उद्योगों की अग्रदूत या जननी कहा जाता है और यह किस ने कहा तो यह कहा था काल माक्स ने ठीक है और इस रेल्वे को अस्थापित करने में सबसे बड़ा स्रेक इसको जाता है तो लाड डलहोजी को जाता है 1853 में पहली बार भारत में रेल्वे की शुरुवात हुई भारत में पहली पटसन मील कहां स्थापित की गई तो बंगाल में ही है एक जगह है उसका नाम है रिसरा नहीं सिर्सा वैसे बोलते हैं मुझे ही पता है सिर्सा अब यार रिसरा दे रहा है चुरो देख ल जोहा इस पात उद्योग कहां पर अस्थापित हुआ तो बिहार में अस्थापित हुआ था ठीक है बिहार में उस समय बिहार था बाद में बिहार से काटकर जारखन बन गया तो अभी वो हिस्सा कहां चला गया जारखन में चला गया आगे है कांग्रेस के कराची पटेल आगे भारत में अंग्रेजों को भूमी खरीदने वह बसने की अनुमती ये कब से मिली तिया 1839 के अधनियम से इनको ये पावर मिल गई को भारत में भूमी खरीद सकते हैं वहां बस सकते हैं और 1813 की बात करूं तो इस 13 वाले अधनियम से उनको भारत में गिरजा घर बनाने इसके अलामा भारत में पादरियों के इंट्री हो गई ये सारा काम जो है 1813 वाले अधनियम से हुआ है पढ़ाया वह आपको डिटेल से आगे इकोनॉमिक हिस्ट्री अफ इंडिया नामक पुस्तक किस ने लिखा है तो इसको लिखा वह ये रमेश चंद्रदति थोड़ा सा डिस्प्यूट हो गया था किसको लेकर के हरीपूरा दिवेशन में जवालाल नहरू को लेकर के तो कर रहा है 1938 इसवें भारती राष्टी कांग्रेस के अन्रोथ पर राष्ट्री योजना समीती बनाए गई उसके अध्यक्च कौन बनाए गए तो उस योजना स समीत के भी अध्यक्च बनाए गए जवाहर लाल नहरू आगे किसके काल में सिचाई आयोग का गठन हुआ तो करजन लाड करजन के समय में हुआ था और करजन कब से कब तक था 1899 से लेकर 1905 सकता इसी के समय में सिचाई आयोग का गठन हुआ याद रखना दोस्तों कई बार अस्थान पर 1866 में भीषरा अकाल पड़ा था तो ये उडीशा में पड़ा था और 1870 में दोस्तों आगे चलके बंगाल में भी भीषरा अकाल पड़ा और इसी भीसर आकाल में दोस्तों अंग्रेजे ने बहुत प्रतिक्राय की थी जिसके काड़ बड़ी सारी समस्याएं भी देखने को मिली और आगे फाइनली जो है कमपनी की सासन को मेंटेन करने के लिए नियंत्रित करने के लिए बिटीस संसस से एक एक्ट भी आ गया कौन सा रेगुलेटिंग एक्ट ठीक है चलिए आगे देखें कलकत्ता में मुस्लिम सिच्छा के विकास के लिए मदर्सा कब से अस्थापित होना शुरूआ तो गिर्जा घर पहली बना 1813 के अद्मियम से बट गिर्जा घर वाली बात आ जाती है 1772 में ठीक है 1772 में पहली बार मु और मुhm सांगाश्ट सखी आगे अगे भारत सडीटा का अंगरेजी में अनुबाद किसने की था तो विल्यम विल्किंसने कि आता किसने विलियम बिलकिस ने सबसे पहले अंगरेजी में अनुबात किया था गीता का ठीक है गीता आप लोग जानते होंगे जिसमें की स्ट्रिक्रिशन जी के उपदेश जो है दिये गए है आगे है बिजली संचालित संचालित होना चाहिए बिजली संचालित तार सेवा पहली बार क संस्थापक कौन थे जोनाथर डंकन थे और किसके समय में इन्होंने क्या था तो वारिन हेस्टिंग से काल में जो इन्होंने एक संस्कित बिस्विद्धैले के स्थापना की थी तो दोस्तों इस तरह से अगर आप याद रखोगे तो चीज़ा आपको और बहतर याद रहेंग तो याद रखना अटलांटिक महासागर जो यह सबस्य ब्यस्ततम महासागर है लेकिन आपसे ब्यापारिक नदी पूछ रहा है तो याद रखे राइन नदी है ठीक है यह कहां पर जर्मनी में राइन नदी यह सबसे ब्यस्त ब्यापारिक नदी है आगे है बिस्व का सबसे चौड़ी नदी कौन सी है तो चौड़ी की बात करोगे तो अमेजन नदी है या प्रवाह की दिश्टी से आयतिंग की दिश्टी से और चौड़ाई की दिश्टी से सब में नंबर वन पर है और नील नदी की लंबाई के मामले में नंबर वन पर है ठीक है नील नदी आगे है बिस्व का पूरा सबसे उचा बाद कौन सा है बिस्व का पूरा सबसे उचा बाद तो उसका नाम है रोग वंसकी क्या नाम है रोग वंसकी ये बिस्व का सबसे उचा बाद है इसके बारे में आद रखना आगे है हैंबर्ग किस नदी के मुहाने पर इस्तित है तो हैंबर्ग जो दोस्तों ये अल्ब नदी के मुहाने पर इस्तित है बाकि अगर सीन की बात करने तो पेरिस में है राइन की बात करने जर्मनी में है रोन तो मुझे नहीं लगता यार कोई नदी है आगे है रोम नगर नदी नहीं है लेकिन रोम नगर है करा रोम नगर जो है किस नदी के किनारे बसा हुआ है तो यह टाइवर नदी के किनारे है ठीक है गलती यहां पर लोग करते हैं राइन करते हैं राइन नहीं है दोस्तों टाइवर नदी के किनारे आपका रोम बसा हुआ है आगे विश्व क सबसे तेज बहने वाली महा सागरी जलधारा कौन सी है तो सभी जलधारा को मैं आपको पढ़ाया हूँ लेकिन यहाँ पे पूछ रहा है कि सबसे तेज कौन सी जलधारा बहती है तो गल्फ स्ट्रीम ठीक है सबसे तेज बहने वाली जलधारा कौन सी है गलफे स्टीम और यह गर्म जल्धारा है ठीक है क्यों बोलते हो वही सबसे पाये जाता है आगे है निमन में से कौन सा गर्म जल्धारा है तो वेनेजियुला याद में थांडी है ओ रहा ब्राजिस आपका यहां पर गर्मेंजल्दाह करना दोस्तों और बहुत जबर्दस पड़ायौक अगर आप देख लोगे में आपको सभी जल्धार आपको याद हो जाएंगे तो अगर आपको देखना हो ताप इस प्रट्रेटिक जी के का एक फोल्डर बना होगा वहां पर आप आज वह वहां से देख लीजिए ठीक है आगे बोला है कि Great Barrier Reef किसके सम्हीं पिस्तित है सभी को पता है यह आस्ट्रेलिया में है क्यूं यह तो बड़ा ओल्ड कोशन है Great Barrier Reef किस नदी को चीन का सोग का जाता है तो हवांग नदी को चीन का सोग कहा जाता है और नदी का चीन की सबसे लंबी नदी को है तो यांग टी सी क्यांगे तो याद रखेकर कैरीबियन सागर जो है वो अमेरिका के पास है और कैस् पीन सागर की बात करो तो यूरोपेशिया के ठीक नीचे बढ़ेगा आपको बीच में पढ़ेगा ठीक है इधर अफरीका उड़ पास में पढ़ता है तो भूमत सागर जहां तो उसी स्थोड़ा सागर आओगे तो कैस्पियन सागर काला सागर लाल सागर हो इस सभी आसपास में है ठीक है आगे देखिये तो कैस्पियन याद रखेगा यह वल्गा नदी यहाँ पर आकर गिड़ती है वियना सहर जो है किस नदी के किनारे बसागए तरह डेन्यूब ना सहर ठीक है डैन्यूब नदी आगे देखिए कराइब भिश्ट की सबसे लंबी नदी आपको बता चुका हूँ नील नदी है सबसे लंबी नदी आगे है निम्ने में से कौन सा सहर नील नदी के किनारे बसा हुआ वही मिस्त्र वगरा होगा अच्छा मिस्त्र नहीं तेरा खार्तूम दे रहा है कौन से बहुत करेगा ने रोबी केनया के रहतनी टहें ऐगर लोगर ज廃द होगा-ठीक है यह नील नदी के किनारे बसा हुआ महासागर की जलधारा है तो ये अटलांटिक महासागर की जलधारा जो कि सबसे बेस्त महासागर है वहीं की जलधारा रेनेल जलधारा आगे गहरा नीला नील नहीं नीला गहरा नीला रंग होने के काड़ किस जलधारा को जापानी लोग जापान की काली धारा काते हैं पताइए यह क्यूराइल की जल धारा है पढ़ाया हूँ आपको क्यूराइल की जल धारा को जापान के लोग काली धारा के नाम से पुकारते हैं क्यूराइल आगे सीन नदी तो सीन किसका देखने गए थे तो एफिल टावर का ए किसमस के बच्चे की जलदहरा काते हैं तो यह सब याद रखिए आगे है दोस्तों समुद्री जल की सरवाधिक लमड़ता पाई जाती है कितने पर तो यहां पर 35 प्रस्त दे रहा है हलांकि और भी है जिसे तुर्की का वान जीलूल उठा लो तो वहां पे अड़े 300 पर्शेंट उपतर है ऐं बहुत ज्यादा खारा पानी वाँ निमलिकित में से किस definis में यूफ्रेटस वह तिगरीस नडिया भाती है राक की एरक की टिगरीस नदी है इअगे निमलिकित में ठंडी यार हम बोल्ट जो है ठंडी है क्यों रोसियो गर्म है आपको बताया था क्यों रो रहा है तो गर्मी हो रही है ब्राजील भी गर्म है तो क्यों हम बोल्ट जो यहां पर हम पर बाल्टी उलट दिया तो ठंडा लग गया तो ऐसे आपको मैंने बताया तो सीत जलदा रह आगे पेरी सहर किस नदी के तरट पर याकरी कोश्चन है वही सीन नदी ठीक है पेरी जो है यह भी सीन नदी तो वही एफिल टावर होगर है सब इसी के आसपास है तो याद रखेगा चलिए लगे हाथ अब हम लोग पॉलिटी पे चलते हैं और वहां देखते हैं कि कौन-कौ यह आपातकाल के बारे में बताता है राष्टी आपातकाल जी हां दोस्तों उसी की बात कर रहा हूं आगे जम्मू कस्मीर को किस अनुच्छेत के अंतरगत विसेज दरजा प्रापत है धारा 370 लोग धारा बोलते हैं धारा नहीं है अनुच्छेत 370 के ताथ जम्मू कस्मी किस से है तो यह राज्यों में राष्पती सासन लगाने को लेकर के है ठीक है 356 352 जो था वो राष्ट्री आपातकाल था और 360 जो आता है 352 454 603 अनुच्छेत है इसके मामले में वो बित्ती आपातकाल कहा जाता है आगे है भारती सम्मीधान में समानता का अधिकार 5 अनु टुए कवाण बात करूं तो भाग चार क्रा में मूल करतबयों को लेकर अً वर यह लिया गया था सोविय संग्रूस के समिधान से और कौन लाया था भारत में तो स्वर्ट् выпуск कमेटी के द्वारा इसको लगाय गया आगे भारत के नागरिक का करतब्य होगा कि प्राक्रितिक परियावर्ड का सनच्छड एवं सुधार करना तो यह किस अनुच्छेद में बताए गया है तो यह 48 ए में बताए गया है कहाँ पर 48 डाल दी जगा है आपर 48 आगे है संभीधान के किस अनुच्छेद के अंतरगत राज सरकार को ग्राम पंचायत के संगठन का निर्देश दिया गया है तो अनुच्छेद 40 के अधार पर का गया हलांकि जो यह सब अनुच्छेद हैं यह सब राज्य के नीतने सक्तत्व में आते हैं और यह 36 सिले के 51 तक जो हैं इनके बारे में बताया गया है आगे वर्तमान में संबिधान में कितनी अनसूचिया है तो वही पहले वाली है बार अनसूची आगे संबिधान की द्यूती अनसूची का संबंध किस से है तो महतपुर पद और पदादिकारी जो हैं उनके बेतन भत्तों से ठीक है किस से? बेतन भत्तों से आगे कौन सी अन्सूची में 22 भासाओं को मानिता दी गई तो आठवी अन्सूची दोस्तों भासा संब्दित है और अभी तक 22 भासाओं को जो है इसमें सामिल किया गया आगे है दल बदल के आधार पन निर्वाचित सदस्यों की अयोगेता संबंदी विवरण किस अनसूची में दिया गया है दल बदल दस से दस वी दस से दल बदल याद रखेगा ठीक है आगे है संभिधान की छटी अनसूची किस राज में लागू नहीं होती दोस्तों सारे अनसूची को बारे मैं आपको पढ़ाया हूँ तो अम्ट्यम तुरम तो अरण चल मेस жд suspicious अंहीं तीपुरा मिजुरम तो तुर्फीर violet राजियों में नामों की सूची तता राज्छित्रों का ब्यवरा देती तो पहली अंसूची ही ये बताती है संग का नाम क्या होगा उसके राज शेत्र कौन कौन से हैं आगे भारती समिधान में नौवी अनसूची परिवर्तित हुई किसमें पहली संसोधन के दोरा नौवी अनसूची में परिवर्तन लाए गया है तो तो तीरसाट प्राश्पती आगे वित्तिया पातकाल तीन सो साथ आपको बता चुका हूं राष्ट्री पिछडा आयोग ठीक वीसी वाला पूछ रहा है इसका गठन किसके तायत के आगे तो 340 340 मुझे हां कुछ डाउट फिल हो रहा है मैं 330 मुझे आदा रहे हैं पिछडा आयोग का घथन 330 दोर इसको आप चेक कर लीजेगा क्योंक्य काफी दिनों के मुझे संविधान हो उसके बारे बताए गया है और समवर्ती सूची किस राज से समद्धित नहीं है कहा चला गए भाई रुख जाओ ठीक है तो किस से समद्ध नहीं है तो याद रखे जम्मु कस्मीर से समद्ध नहीं है समवर्ती सूची किस राज से समद्धित नहीं तो जम्मु कस्मीर आगे है समविधान लागू होने के समय है समवर्ती सूची में कितने भी सहते तो 47 थे और वरतमान में राज्य सूची में कितने हैं राज्य में तो छाचत हैं और संग में कितने हैं 97 अगे इपatics नकी में नवन एंट चीन च neglig यह जो पौशन उन्हें ऐ च्छट्र के पर दो थे a हरु बढ़ते हैं और यह जो आपको क्या है श्रून में चीन इस स में उतपादक और उबोक्ता देश कौनसा है? चाय काली चाय कर तो, जैसी चाय कर तो हर तरह के चाय में दोस्तो, भारत का नम्बर बन अस्थान है. आगे अब दूद में कितना अस्थान है? तो दूद में पहला अस्थान रखता है भारत. कुल पसुओं की संख्या में कि कौन सा स्थान है तो दूसरा स्थान हालांकि अगर पसुधन की बात करेंगे तो भारत का पहला आ जाता है अब ये डेटा हो सकता है चेंज हो गया है इसको आप पहले पे डाल दो ठीक है आगे कुल पसुधन अगर पूछ दे यहाँ पे हो सकत होने वाला हो तो आप इसको जो है या तो मैं खुदी पढ़ा देता हूं या तो आप जो है खुद से देख लिया करो क्योंकि अपडेट रहना बहुत जरूरी है आगे बिस में सबसे बड़ा चामड़ा उत्पादक देश कौन सा है तो भारत है आलोबर वर्ड जो है भारत मे चमड़े का उत्पादन जो हो बहुत जादा है आगे अपरेसम फ्लड का कारकरम कप से स्टार्ट हुआ था तो आपरेसम फ्लड दोस्तों ये दुग्द करांती को कहा जाता था ये 1970 से शुरुआ था और वर्गीज कुरियन ने इसको स्टार्ट किया था कि इसने वर्गीज कुरियन ठीक है आगे अपरेसम फ्लड कारकरम का संबन किस्से है तो दूट से है और इसके सुत्रागदार कौन थे तो वही डाक्टर वर्गीज कुरियन आगे है बिस्व में समुद्री मत से उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है तो मचली के उत्पादन में दोस्तों मचली उत्पादन में वाली पख़आते हैं तो यह पक्डड़ी निच्छ सा निच्छान भारत किता यह तो मचली पख़आ है खुंसा है गुझरत आगे-क पानी-क Сंथ यह पगतरि बहुत जादा चलने हैं तो मचली बहूत प्रीया ख़ा पहले अज़ी अस्थान पर आघे स्वेड करांती का संबन किस से वही आप रिसमप्राट से पीली कुरांती किसे संबनने है वह बहुत सारे बैंक ऑप हंदुसतान याद रखेगा बैंक आफ हिंदुस्तान के स्थापना कब हुई थी तो 1770 में हुई थी बैंक आफ हिंदुस्तान की स्थापना अगे बैंक आप बंगाल के इस्थापना कभ गूए तहीं։ बैंक आप मद्राज बैंक आप बंबे बंगाल को आपस में विले करके किस बैंक इस्थापना किया गया था तो 1920 में दोस्तों Imperial Bank of India बना था कौन सा Imperial Bank of India बना था आगे Imperial Bank of India के स्थपना कब वही 1921 आगे Imperial Bank of India का राष्ट्री कड़ कब होता है तो यह State Bank of India के नाम से इसका राष्ट्री कड़ होता है 1955 में तो एकोनामिस के बस इतने ही कोश्चन है आगे Agriculture पर फोकॉस करते हैं थोड़ा सा चलो अचा अभी Computer दे रहा है आगे Point and Draw Device या Pointing Device, Draw Device यह किसको कहा जाता है तो Mouse को कहा जाता है Mouse को इसके लावा Inputting Device भी कहा जाता है तो Pointing Device, Draw Device, Inputting Device सब यह है Track Ball किसका उधाड है तो Pointing Device का उधाड है पहले एक जमाने में Track Ball आये करता था उसको हाद से Move करके मौस के Panther को हिला यड विला जाता है तो वह किसका उधारण रहे है त्थ कौपी एक Output है तो Hard copy मतलब क्या है आपको हाथ में मिल गया right delete Trinity format में थे स재केंडरी स्टोरेज मीडिया से heartips में को काजयाता है तो वह क्या है इई इंस्टालिशन होता है जैसे जब कोई इसी जब डाउंडोड करते हो तो वह पहले hardix में आती है ठीक है और वहाँ से program को copy करते हो अलगल जगो तो इंस्टाल होना ठीक है आगे किस memory में रखा data बिजली जाते ही समाफ्थ हो जाता है तो जो आपका random access memory होता है रैम जिसको बोलते हो वो बिजली के जाते ही समाफ्थ ह जाता है रेंडम एक्सेस मेमोरी यानि जो आपका रैम है ठीक है बहुत इंपॉर्टेंट कॉस्चन है इसलिसको वोलाटाइल बोलते हैं आगे डिवीडी का उधार कौन सा है तो ऑप्टिकल डिस्क हो गया सिडे हो गया डिवीडी हो गया ठीक है ये सब डिवीडी के उधारण है आगे sud hvor का पूरा नाम कह तो cd बोले दो घृटाएनगर नाम कह Neo combat, सिस्का यानि वह से看-de रीडीड आपूर्टी का संचित रूप क्या होता है तो UPS दोस्तो UPS के माध्यम से continuously आप बिजली की आपूर्टी कर सकते हैं कंपूर्टर को अगर UPS नहीं तो light कटने के बाद computer automatic क्या हो जाएगा बंद हो जाएगा तो ऐसे में काफी सारी फैलों को नुकसान भी होता है इसलिए UPS का रोल यहां पर बढ़ जाता है आगे है motherboard में क्या रहता है जो motherboard पर CPU को दूसरे पूर्जों से जोड़ता है तो system bus के माध्यम से ये कल पूर्जे आपस में जुड़े होते हैं परफम गड़ना यंद्र का नाम क्या था तो सबसे पहला गड़ना यंद्र बना था abacus क्या बना था abacus बाद में जो है computer का निर्माड हुआ आगे windows डम में डम से क्या सब्द बनता है तो डम से बनता है millennium क्या बनता है millennium ठीक है millennium आगे है modulator और demodulator फिक यह क्या होता है तो जब आप net चलाते हैं तो उपर आपके संवल ऐसा कुछ बनता होगा तो इसको modulator और demodulator कहा जाता है इसका सामानी नाम क्या है modem क्या बोलते है इसको modem आगे पहले से on computer को restart करने को क्या कहा जाता है तो कहा जाता है warm booting है क्या है warm booting यानि कोई computer पहले से on है उसको दुबारा restart कर रहे हो तो क्या हो जाएगा warm booting HTML का full farm क्या होता है तो hyper text markup language ठीक है document बनाने के लिए इसी में एक चीज़ और होता है tax editor की ठीक है ये edit करने के काम आता है आगे computer से अधिकान से processing होती है कहाँ पर हम जो कुछ भी data देते हैं CPU तक जाता है फिर वहीं से process होके आता है output one करके CPU आद रखेगा website collection क्या है तो web pages का collection होता है जो web का page होता है इसकी home पर एक नया page खुल गया answer की पर एक नया page खुल गया तो इस तरह से जो जो नया page खुलता है वही क्या का लाता है web page का लाता है ये website का collection होता है आगे किस programming language को translator की जरूवत नहीं होती है तो machine language को किसी भी तरह के translator को जरूवत नहीं क्योंकि जो आपकी computer वही machine भासा को समझती है आगे Excel spreadsheet का extension क्या है तो जब भी आप इसकी file को save करेंगे तो .exealias नाम से इसकी file जो है save होंगी ये भी आप याद रखे अब कोई image save करते हो तो .jpg आजाएगा क्या आजाएगा JPG आजाएगा ये सब भी आद रखे आगे JPG मतलब JPG file extension किसके लिए इस्तिमाल होते हैं तो कहरा है file type को identify करने के लिए इस तरह के extension जो इस्तिमाल किये जाते हैं आगे Excel workbook का संग्रह क्या कहलाता है तो Excel sheet कहलाता है या work sheet कहलाता है या work sheet ही याद रखे Excel workbook का जो संग्रह है आगे email पते के दो भाग कौन-कौन से होते हैं एक तो प्रयोकता का नाम बहुत जरूरी है दूसरा उसका domain number जरूरी है most important है आगे CAD सब्द का संबंध computer में किस्से होता है तो CAD का मतलब ही होता है दोस्तो computer added design क्या बोलते हैं computer added design मतलब computers होने वाली design तो designing से सब्द्वेर है आगे भारत में निर्मित प्रथम computer का नाम बताई super computer बना था सिधार्त नाम का आगे है computer program को high level programming language की रूप में लिखा जाता है मानो दोरा पढ़े जाने जो को program के अनुबाद को कहा जाता है क्या तो कहा जाता है source code क्या कहा जाता है source code बहुत important है और USB का full farm क्या है तो universal serial bus ये USB का जो है full farm है दोस्तों बहुत ज़रूरी होता है कि हम लोग हर content के उपर जो है focus करें चलिए आगे देखते हैं अभी आपका question जो agriculture से बिल्कुल घबडाइ ये मतिया 20 century to हुआ है आगे बोला चावल और धान के बारे माज हम बात करेंगे ठीक कर धान जो है इसका кीमिनिकुल का πै오धा होता है जो धान होता है किस कुल का होता है ये ग्रेमिनिकुल का पौधा होता है आगे चावल का वानस्पतिक नाम क्या होता है तो ओरा इजा सटाइवा क्या नाम है ओरा इजा सटाइवा ये चावल का जो है वानस्पतिक नाम है ओरा इजा सटाइवा चावल एक उफ्ड कड़िबंदी जलवायू का पौधा है कैसा पौधा है उफ्ड कड़िबंदी जलव है कि आए बहुत सा साय राज चावाल पर ही डिपेंड है लेकिन चावाल उत्पादर में चीन के बाद भारत का अस्थान दूसरे नमबर पर है अरथात प्रती एक्टेर उत्पादर में चीन जो है वो भारत से आगे है देश में मुख्य रूप से पस्चिम मंगाल और तमिलनाड में चावल की तीन फफसले पैदा किया जाती कहां कहां पर पस्चिम मंगाल या तमिलनाड में पहला देरा ओस ओस करा सरद रितु अर्थात मानसून काल में ठीक है यह होता है अमन जो होत पंजाब राज में अधिक होता है क्योंकि पंजाब देश का सरवादिक सीचित राज है अर्थात पंजाब प्रतिसत चेतर पर यहां पर ध्यान दीजेगे थोड़ा सा यहां पे चावल का मानादे में पस्चिम मंगाल यूपी और आंद्रप्रदेस है आगे देस में चाव आगे चावल को अत्यदिक धुलने या पालिस करने से चावल का उपरी परत में जो बिद्यमान विटामीन भी होता है अर्था थाइमीन ठीक वो नश्ट हो जाता है और यही कारण है कि जिन छेत्रों में लोग पालिस वाला चावल का उपयोग करते हैं उन में जो है कौन सा र नमक रोग फैल जाता है आगे गोल्डेन जो होता है यह भी धान या चावल की प्रयाती है जिसमें बिटामीन ए अर्था बीटा कारोटीन जो है अधिक मात्रम में पाय जाता है गोल्डेन सु राइस में ठीक है सबसे ज़्यादा मात्रम पाय जाता है आगे सरवाधिक फसल छेतर फल धारक राजे कौन कौन से है तो उत्तर पदेश हो गया राजस्तान हो गया बिहार हो गया यह सब जो है सरवाधिक फसल छेतर फल धारक कने वाले राजे है आगे सरवाधिक सीचित फल कौन कौन से है तो गेहूं और गन्ना यह दो फल है जो सफ्यादा बोया और का ताइक आब सकता ह्यां कि लेकिन को अगण कर गाया किशारते। लेकिन काहिए वादन होगती है और यह कोई ऐस स्टास। most important आगे चावल और गेहूं दोनों के उत्पादन में चीन के बाद भारत का स्थान कौन सा है दूसरे नमबर पर है ठीक है पहला नमबर चीन है दूसरे नमबर भारत है भारत का दूसरा महतवपूर खाद्यान चावल के बाद कौन सा है तो गेहूं है गेहूं सब यादा खाय आगे गेहूं को सिचाई के आप सकता पड़ती है क्योंकि गेहूं जो रभी की रिती की फसल तो है और सीत रिती में वर्सा कम होती इस वज़े थोड़ा वह पानी तो चाहिए चाहिए आगे हरित क्रांती तीन प्रद्योकी अस्तरों पर आधारित था एक है उच्छ कोटी का अगे बता रहा है कि पंजाब में हरी तक्रांती के प्रारंब से ही गेहूं का प्रती हेक्टेयर उत्पादन जो है सरवाधिक रहा है सुरू से 1946-1966 की बात करें तो उसी समय से पंजाब जो अलर्ट हो गया है और यह अपने उत्पादन में भिसेज ध्यान दे रहा है जिसक बाता है नाम का प्राव को जाता है नार्मन बॉल्राग नार्मे के मूल अमेर्की बैग्यानिक इन्हों इस प्रजाती का विकास में कियाथ definition में reference तो याद रखेगा most important नहीं रहता यार न तो मैंने आपको नहीं कोई दिक्कत पढ़ता है ठीक है बहुत जरूरी आपका पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी है आगे देखें गेहों की प्रमुक प्रजातियां जो भारत में पैदा की जाते उसका नाम क्या है तो लार्मा sa sağ左, sa sa solera 63, sa solera 64 यह सब जो हैं गेहों की प्रजातियां आगे जापान की प्रमुक प्रजातियां कौन सी है तो नोरिझ 10 ये जापान की प्रमुक प्रजातित 이야기 Porsche नोरिण 10 आगे USA की पूछे तो गेंस याद रखना गेंस दोनों के बारे मताना है। आपको तो करा मक्का में 80% कार्बोहाइडिर्ट होता है ठीक है मक्का में 80% कार्बोहाइडिर्ट होता है जो खाध्यानों में स्तरवाधिक है मक्का के प्रोटीन को जेन कहा जाता है मक्का के प्रोटीन को क्या बोलते हैं जेन करा यह कार्बोहाइडिर्ट मक्का में डिजर के निर्वान में किया जा सकता है ठीक आगे मक्का क्या है एक तरह का सी फोर पौदा है मतलब मक्का एक उभहिलिंगी स्रेई पौदा है अर्तात मक्का में एक अही पौदे पर नर और मादा दोनों के फूल उगते हैं ठीक है यह अपना में बहुत अद्बूत होता है परवड ठीक है और यह सबस्यादा कहां पर है तो करनाटक में है और बाकी मक्का खरीफ रवी जायद तीनों रितु की फसले है आगे देखें मोटे अनाज में कौन कौन सा है तो मोटा नाज आपके राजस्थान वाले बेल्ट की पहचान है तो जो बाजरा मक्का यह सब क् सार्वादिक सूखा साने कीजिए थे सलेजियरा में इसको ज्यादाimer जाता है ठीक है यह writings ङए तो आप इसको जो है पूछा क्या है में सेरह सुखने में की घ्र गेरे तो जो आगे आगे देखते हैं दोस्तों आगे अब हमारा कोश्चन जो है वह आपका साइन्स है साइन्स कोश्चन तो देखिए क्या बता रहा है काउन सा जानवर ज्यादा तर मास खाता है आगे गन्य के लाल सड़न के लिए कौन जिम्यदार है तो यह कोन है अब ऐसे याद रहो टिका ठीका ठीक है आगे मालिस और बयायाम के माधियम से थरीरणके दोसों का इलाज क्या कराता है तो उसी को हम बोलते हैं 2 फीजि़ियो थेरेपि आज नहां आ गया है फीजियो थेरेपी बोलते हैं आगे भुरूण के विकास और विकास के अध्यान क्या कराते हैं तो भुरूण से समधी तब कोई भी विज्ञान पढ़ोगा तो इसको क्या पढ़ते हैं भुरूर विज्ञान बोला जाता है आगे नाड़ी और धमनी रक्तचाप के अध्यान को क्या कहा जाता है तो इस फैगमो लोजी बोला जाता है लेकिन इसको मापा किसे जाता है तो इस फिक मैमनो मीटर से ठीक है तो दुनों का नामी से मैं पहचान जाओगे आगे पौधे और पसुपर जहरीले रासानिक पदार्थ के प्रभाव के अध्यान को क्या कहा जाता है तो यह विश्विज्ञान है किसका मामला है यह विश्विज्ञान का मामला है आगे विज्ञान की वह साका जो मनुझे की तुचा के अध्यान से संबंदित है वो तुच 90-92% पानी जो है वो मानो सरीन में प्लाजमा के रूप में पाया जाता है आगे कौन सा एंजाइम दूद को पचाने में सहायक होता है तो रेनिन नामक एंजाइम होता है यह दूद को पचाने में सहायक होता है आगे मस्तिस का कौन सा हिस्ता प्यास भूख और नीद का केंद् तो hypothalamus कौन सा hypothalamus जो है इसी की वज़े से प्यास भी लगता है भूग लगती है नीद लगता है गुसा होती है hypothalamus आगे कौन सी रोगाडू रोधी दवा टीबी और कुछ रोज के इलाज की रुपयोगत माने जाती है तो इसका नाम क्या है रिमफैमपी सीन ठीक है आगे DNA के क्रिप्तिम संस्लेशर के लिए किसको nobel prize मिला था तो कौन बर्ग को मिला था इन्होंने क्या किया था DNA का क्रिप्तिम संस्लेशर तयार किया था कौन बर्ग ने आगे पारिशी की तंत्र में अजयव घटक क्या कराते है अजयव जिन में बदलाओ नहीं हो सकता तो पानी है आगे कौन सा उर्जा का सुरोत प्रदूसर की समस्या नहीं है तो सूरी जो है इस समय कोई फिलाहल तो कोई इसू नहीं है इसको लेकर करके ठीक है इसको भीयात रखे आगे अंटार कटका के उपर ओजोन छीतर में छीतर की खोज कब होई थी भारत में अस्थापित क्या गया तो जिम कारबेट कौन सा जिम कारबेट जो नेसनल पारक था पहले इसका नाम था है यह बताता है कि कौन से जो पक्ची है वो बिलुक्त होने की कितम कागार पर है आगे कौन सा संगठन रेट डेटा बुक को बनाये रखने के लिए जिम्मिदार कौन है तो आई-उ-सी-अन है कौन सा आई-उ-सी-अन ठीक है आई-उ-सी-अन तो यह क्या करता है यह जिम्मिदार है यह जो कहीं हो करते हैं ठीक है इसको याद रखे यह IOCN आगे है कौन से बैग्यानिक ने जाती एना लीड़ा की अस्थापना किया था तो लैंड मार्क ने किया था जाती एना लीड़ा यह भी मैं पढ़ाने वाला हूँ आगे एडवर्ड जेनर की स्लोक से संबंदी तो इन्हों ने चेचक के टीके का टीके आगे दिल की कितनी जोड़ी एक केचुए में पाए जाता है तो चार अगे 1952 ने बंगाल का कार अकर फेस्तर से को कहा जाता है तो बहुत है थ्रीयो फ्रेस्टरस को किसको थ्रीयो फ्रेस्टरस को आगे भोजन का उर्जा में परिवर्तन कोशिका के किस भाग में होता तो ये काम करती माइटो कंडरिया और वहीं पर उर्जा जेनरेट होता इसलिए उर्जा ग्रिह भी इसी माइटो कंडरिया को कहा जाता है आगे कोशिका सिधान का प्रतिपादन किस ने किया था तो स्लाइडन और स्वान ने किया था कोशिका सिधान का प्रतिपादन आगे यूरोनियम किस में पाए जाता है तो यूरेनियम नहीं यूरेसिल यूरेसिल किस में पाए जाता तो ये आर्यन्य ठीक है आर सब्सक्राटरा पता है यह श्याया मंनों यहांच पांव Hind מאוד कसे का सब्सक्राइब गया जाए फेटल खौर सब्सक्राइब पर करें लोग नहीं सब्सक्राइब होत्था कर को सिर्दा में वाइब कर से नाम दोर्ब मैं, सब्सक्राइब गया तो यह कोई माने पादपों में जल के परिवहन का कारे करता है तो जाइलम जो होता है जल का परिवहन करता है और फ्लोयम जो है वो आहार का करता है आगे कपास के रेसे पौधे के किस भाग में पाए जाते है तो बीजो पर अधी चर्मी रोम जो होता है वहाँ पर पाए जाते है रेसे आगे स सौसन मूल या नियुमेटो 4 किस पौधे में पाए जाती तो जूसिया नाम के पौधा है ठीक है उसमें सौसन मूल या नियुमेटो 4 पाए जाता है आगे चंदन को समानता क्या माना जाता है तो आंसिक मूल पर जीवी माना जाता है चंदन को यह बहुत important question अगर exam में आजा त बहुत कमी लोग इसको बता पाएंगे आगे गन्ना और गेहों में किसके द्वारा परागड़ होता है तो हवा के द्वारा दोस्तों परागड़ होता है आगे वास्पो सर्जन मापी यंत्र कौन सा है जिससे वास्पो सर्जन मापा जाता है तो पोटो मीटर होता है इससे आप वास्पो सर्जन को माप सकते हो आगे सबसे बड़ी आखे की ससंधारी के होती तो यह हीरण की होती है पढ़ाया हूँ आपको आगे कारबन डियाकसाइड यहने सी ओटू की सरजन में सरवाधी क्योगदान वाला देश कौन सा है तो अमेरिका है चीन है ठीक है ज़्यादा तर और माइनस कारबन क्रेट किसने लेकर रखा है तो भोटान ने आगे बोटनी सब्द की उतपत्ती की भासास होई तो ग्रीक सब्द से होई है और यह राप के लिए थोड़ा सा एक दो तिन प्रशन और है पौदे की आंतरिक सनचना का ध्यान का लाता है तो सारीर की विग्यान का लाता है क्या बोलते हैं सारीर की विग्यान आगे जीवित प्राडियों के सरीर में होने वाली कौन सी प्रक्रिया पाचक प्रक्रिया होती है तो प्रोटीनों का एमिनो एसिड में बिगटन जो होता तूटता जो है वो पाचक प्रक्रिया कहलाता है दोस्तों पूरा का पूरा यह काम में डाइजिसन सिस्टम में पढ़ाया हूँ इसके बाद भी अगर आप ध्यान नहीं आ रहा है तो फिर यार कुछ नहीं हो सकता आपका प्रोटीन के पाचन में सहायक एंजाइम कौन सा है तो ट्रिपसीन जो है सहायक एंजाइम का काम करता है उन देशों में जहां लोगों का मुख्य खाद्यान पालिस की अवा चावल है कौन से रोग से पीडित होते हैं तो वो बेरी बेरी रोग से पीडित होते हैं मान स्पे ग्रीन हाउस गैस में प्रभाव में सबसे जादा योगदान देती यह आप याद रखी एक लाइं की बात है आगे है तुचा का कैंसर सूरी की पराबैगनी क्रिड़ों से होता है आगे तंबाखु की पत्तियों में निकोटीन पाए जाता है तंबाखु हो गया चाय हो गया मीना था तो दोस्तों यह रहा और हमको लगता है कि हम लोगों लगबग सभी टॉपिक को कंप्लीट किया तो आप याद रखेगा सभी टॉपिक को बहुत ही इंपोर्टेंट है ओके तो इसी के साथ दोस्तों यह वाला वीडियो हमारा समाप्त होता है और कोशिज करिएगा कि अगर कोई भी एडवर्टिजमेंट आता है तो प्लीज मेरे भाई उस एडवर्टिजमेंट को आप पूरा देखेगा पूरा देखेगा उसको आप स्किप मत करीगा प्लीज देखे बहुत इमांदारी बहुत मेहनस अगर आपको पढ़ाय जा रहा तो इतना सपोर्ट कर आना आपका फर्ज बनता है ठीक है चलिए थैंक यू थैंक यू सो मच अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो सेर ज़रूर से करिएगा ओके बाए